हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को, और आज इस क्लास में 25 प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले CCC exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें और आप सभी अपने मॉक टेस्ट रेगुलर करते रहें। मॉक टेस्ट आप सभी www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने पीडीएफ का लिंक दे दिया है, जिन बच्चों को पीडीएफ की आवश्यकता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आप सभी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है, दुनिया में सबसे पहला स्मार्टफोन कब लॉन्च किया गया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये प्रश्न प्रीवियस एग्जाम में आ चुका है, पूछा जा चुका है। और यहाँ पर इस क्लास में जो हमने 25 प्रश्नों को शामिल किया है, ये वही प्रश्न है जो कि कहीं ना कहीं आपके CCC exam में पूछे जा चुके हैं। चलिए, तो यहाँ पर आप सभी बताएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, दुनिया में पहला स्मार्टफोन कब लॉन्च किया गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 1992, 1992 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। The first smartphone created by IBM, यानी कि जो पहला स्मार्टफोन है वो बनाया किसने? आईबीएम ने इसको बनाया, इसको क्रिएट किया। वाज इन्वेंटेड इन 1992, यानी कि 1992 में इसका आविष्कार हुआ आईबीएम के द्वारा फर्स्ट स्मार्टफोन का। और इसे रिलीज किया गया परचेज करने के लिए 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में। It was called the Simon personal communicator. तो इस स्मार्टफोन का नाम क्या रखा गया? सिमन पर्सनल कम्युनिकेटर, यानी एसपीसी आप इसे शॉर्ट में बोल सकते हैं। तो ध्यान क्या रखना है कि पहला स्मार्टफोन किसके द्वारा बनाया गया? आंसर होगा आईबीएम के द्वारा। कब बनाया गया? उन्नीस सौ बानवे में। इसको रिलीज कब किया गया? उन्नीस सौ चौरानवे में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, सीमॉस का विस्तृत रूप क्या है? यानी कि फुल फॉर्म आपको बताना है, सीमॉस का फुल फॉर्म क्या होता है ये बताइएगा। तो यहाँ पर सीमॉस का फुल फॉर्म पूछा है, कई बार हमने अपनी क्लास में डिस्कस किया है इसका फुल फॉर्म। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर इसका फुल फॉर्म होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है, कोबॉल को किसने डेवलप किया? बताओ, कोबाल को किसने डेवलप किया? तो यहां पर कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? कोबॉल, यानी कि कोबॉल का फुल फॉर्म भी कई बार आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में। तो इसका फुल फॉर्म अगर पूछें तो क्या होगा? Common business oriented language. Develop किसने किया?
फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ग्रेस मैरी हूपर के द्वारा कोबॉल को डेवलप किया गया। अगला सवाल है, आई ई ई ई का पूरा नाम क्या होता है? फुल फॉर्म आपको बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा institute of electric and electronics engineers, ठीक है, ऑप्शन पहला करेक्ट होगा। दुनिया का पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। दुनिया का पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है, बताइए। तो सही जवाब होगा इंटेल 4004, जो कि दुनिया का सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर है, इंटेल 4004। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इंटेल 4004 ये 4 बिट यानी कि 4 बिट का ओनली माइक्रो प्रोसेसर था इंटेल 4004, जो कि इंटेल के द्वारा डेवलप किया गया, बनाया गया। अगला सवाल है, कॉमर्शियल लॉन्च से पहले बीटा टेस्ट किसी कंप्यूटर या सॉफ्टवेयर का ट्रायल टेस्ट होता है, यानी कि कॉमर्शियल लॉन्चिंग से पहले जो कि, अ, एक बीटा टेस्ट होता है, ये बीटा टेस्ट किसी कंप्यूटर या सॉफ्टवेयर का एक ट्रायल टेस्ट माना जाता है। यानी कि कोई सॉफ्टवेयर डेवलप हुआ और अगर वो अभी, अ, बीटा टेस्ट में है, इसका मतलब आप ये समझ जाइएगा कि अभी ये ट्रायल में है, अभी ये ट्रायल में है। क्या ये बात सही है? तो बिल्कुल सही है, बीटा टेस्ट का मतलब है ट्रायल में है, है ना। तो ऑप्शन पहला। भारत में मानव कंप्यूटर के रूप में किसे जाना जाता है? और ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता होना चाहिए। अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो भी पता होना चाहिए, नहीं दे रहे हैं तो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। भारत में मानव कंप्यूटर के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन बी शकुंतला देवी। मानव कंप्यूटर के रूप में किसे जाना जाता है? ध्यान रखेंगे शकुंतला देवी को, ठीक है। थोड़ा सा इनके बारे में समझते हैं। शकुंतला देवी, यहाँ पर इनका जो जन्म है वो 4 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और 21 अप्रैल 2013 में इनकी मृत्यु हुई। Was an Indian mathematician. Shakuntala Devi was an Indian mathematician, writer and mental calculator, popularly known as the human computer. Manav computer के नाम से ये फेमस हैं, ये जानी जाती हैं। Her talent earned her place in the 1982 edition of the Guinness Book of World Record, यानी कि इनका नाम Guinness Book of World Record में 1982 के एडिशन, बयासी के संस्करण में दर्ज किया गया। किसका? शकुंतला देवी। इनको ह्यूमन कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, ठीक है।
अगला सवाल है, निम्न में से किस संख्या पद्धति में आंकड़े निरूपित करने के लिए केवल दो भिन्न प्रतीकों का उपयोग होता है? बताओ। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं आप सभी के लिए। तो यहाँ पर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बाइनरी। किस संख्या पद्धति में आंकड़े निरूपित करने के लिए केवल दो भिन्न प्रतीकों का उपयोग होता है? तो आंसर हो जाएगा बाइनरी। अगला प्रश्न है आईपीवी फोर पते की लंबाई कितनी है? लेंथ बतानी है आईपीवी फोर पते की क्या होती है? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी 32 बिट। कितना होता है? 32 बिट। इसको ऐसे भी पूछ सकते हैं कि आईपीवी फोर पता कितने बिट का होता है, तो आंसर 32 बिट हो जाएगा। और अगर आपसे पूछें कितने बाइट का होता है तो आपको 8 से डिवाइड कर देना है, बराबर यहाँ पर 4 बाइट हो जाएगा। कितने बाइट का होता है? 4 बाइट का होता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसी प्रकार से अगर आपसे आईपीवी सिक्स की बात करें तो 128, 128 बिट का होता है। और अगर वाइट पूछें तो 8 से डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पर 16 वाइट हो जाएगा। तो ये आपको थोड़ा सा और ध्यान रखना है। एमएसएन एक वेब सर्विस है जिसे सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किया गया था? तो यहाँ पर हो जाएगा option C Microsoft. Outlook Express क्या है? What is Outlook Express? क्या ये कोई ब्राउजर है, सर्च इंजन है, editor, email client? Outlook Express है क्या? तो आउटलुक एक्सप्रेस क्या है? एक ईमेल क्लाइंट है माइक्रोसॉफ्ट का। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट है, ईमेल क्लाइंट है। अगला सवाल है, फाइबर ऑप्टिक केबल का व्यास किस यूनिट में मापा जाता है? फाइबर ऑप्टिक केबल का व्यास किस यूनिट में मापा जाता है? यहां पर सही आंसर है ऑप्शन बी माइक्रॉन्स में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। विंडोज कंट्रोल पैनल से क्या नहीं किया जा सकता है? विंडोज कंट्रोल पैनल से क्या नहीं किया जा सकता है, बताइए। तो यहां पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हमारा यहां पे पहला करेक्ट हो जाएगा, running application, printer configuration, add font, installing application, ये सब कर सकते हैं, बट किसी एप्लीकेशन को हम रन नहीं कर सकते हैं, ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। सो ऑप्शन पहला यहाँ पे होगा, ठीक है। अगला सवाल है, पीओएस का अर्थ क्या होता है? पीओएस का फुल फॉर्म यहाँ पर आपको बताना है। पॉइंट ऑफ सर्विस हो जाएगा, परमानेंट सर्वर हो जाएगा, पार्टीशन ऑफ सर्वर हो जाएगा, पॉइंट ऑफ सेल हो जाएगा। तो क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताओ। यहां पर हो जाएगा डी, पॉइंट ऑफ सेल, इसे कहते हैं, पॉस को पॉइंट ऑफ सेल कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
कैल्क स्प्रेडशीट में जब कोई नंबर टाइप करते हैं तो सेल का अलाइनमेंट क्या रहता है? बताइए। कैल्क स्प्रेडशीट में जब कोई नंबर टाइप करते हैं, जैसे मान लिया लिब्रेऑफिस कैल्क में है तो वहाँ पर बहुत सारे कॉलम एंड रोज आपको दिखाई देते हैं। किसी भी आप रो में, यानी किसी भी सेल के अंदर कोई नंबर अगर आप टाइप करते हैं, उसका अलाइनमेंट क्या होता है? उसका अलाइनमेंट क्या होता है ये आपको बताना है। उसका अलाइनमेंट राइट होगा, जैसे हमने यहाँ वन लिखा तो ये राइट साइड में चला जाएगा पहले, ठीक है? और अगर आपने जैसे कोई लेटर लिखा, मान लिया आपने ए टाइप किया तो ये आपका बाय डिफॉल्ट लेफ्ट साइड में रहेगा। नंबर हमेशा राइट साइड में रहेगा और जो लेटर होगा वो हमेशा लेफ्ट साइड में रहेगा किसी एक सेल में, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पर भी हो जाएगा राइट। एक समय में ईमेल की अधिकतम संख्या को मिटा सकते हैं। क्या आप एक समय में अधिकतम संख्या को मिटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, मल्टीपल में कर सकते हैं, ओनली टू कर सकते हैं, वन कर सकते हैं, ओनली थ्री कर सकते हैं। तो हम एक समय में मल्टीपल ईमेल को क्या कर सकते हैं, मिटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। इंटरनेट के द्वारा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रयोग होता है, कौन सा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा एच टी टी पी, जिसे हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल कहते हैं। यू आर आई का फुल फॉर्म आपको बताना है। यू आर आई का फुल फॉर्म क्या होता है? यू आर आई का पूरा नाम आपको बताना है क्या होता है। यू आर आई का मतलब होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। ऑप्शन पहला हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर इसको कहा जाता है, ठीक है। अगला सवाल है यूएसएसडी का उपयोग करने के लिए यूजर को क्या डायल करना पड़ेगा? तो कौन सा यहाँ पे सही जवाब होगा? यूएसएसडी का इस्तेमाल करने के लिए कौन सा कोड आपको डायल करना होता है? यहाँ पर हो जाएगा star double nine hash, star double nine hash यहाँ पे होगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, star double nine hash. O L X किस प्रकार की साइट है? ओ एल एक्स किस प्रकार की साइट है आपको ये बताना है। ओ एल एक्स किस प्रकार की साइट है? Option B C to C, किस प्रकार की साइट है? C to C, customer to customer. DES का फुल फॉर्म क्या होता है? डीईएस का फुल फॉर्म आपको बताना है, कौन सा होगा सही जवाब? इसका मतलब डाटा इनक्रिप्शन स्टैंडर्ड होता है, option B data encryption standard correct answer हो जाएगा। लिब्रेऑफिस राइटर में चार्ट इंसर्ट करने के लिए किस टूल बार का इस्तेमाल करेंगे? अगर मान लिया किसी टूल बार से हमें चार्ट को इंसर्ट करना है तो जो चार्ट का आइकन है ना वो किस टूल बार पर हमें दिखाई देता है, कहाँ पर होता है, कौन सी टूल बार पर होता है?
तो आंसर होगा स्टैंडर्ड टूल बार। मेनू बार के नीचे आप देखोगे, मेनू बार के नीचे वाली जो पट्टी होती है उसको कहते हैं स्टैंडर्ड टूल बार, और वहां पर बने चार्ट आइकन से भी हम चार्ट को डाल सकते हैं। तो ऑप्शन बी हो जाएगा स्टैंडर्ड टूल बार। सर्वर से क्लाइंट अनुरोध के मामले में क्लाइंट और सर्वर के बीच मध्यस्थ के रूप में कौन कार्य करता है? सर्वर से क्लाइंट अनुरोध के मामले में क्लाइंट और सर्वर के बीच मध्यस्थ के रूप में कौन काम करता है? तो आंसर क्या होगा? Proxy server, option D proxy server आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल, निम्न में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है बताइए, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो यहां पर ऑप्शन हो जाएगा C, M S DOS, Windows seven, Linux सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है, बट ओपेरा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। अगला सवाल है, असेंबलर सोर्स कोड को सहेजने के लिए किस फाइल फॉर्मेट का उपयोग होता है? सहेजने मतलब सेव करने के लिए। असेंबलर सोर्स कोड को सेव करने के लिए किस फाइल फॉर्मेट का इस्तेमाल होता है? तो उसका सही जवाब होगा option B dot A S M, dot A S M, option हमारा यहाँ पे भी करेक्ट हो जाएगा। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी उसको लाइक करना है, शेयर करना है, और जो भी साथी चैनल पर पहली बार हैं आप सभी को सब्सक्राइब करना है। और आप सभी को बता दें, जिन बच्चों का ट्रिपल सी का एग्जाम अप्रैल में है तो आप सभी के लिए हमारे triple C wifi study mobile application पर अप्रैल बैच चल रहा है, जहां पर आप सभी अपना एडमिशन ले सकते हैं। इस बैच का जो प्राइस है वो फाइव डबल नाइन है, पाँच सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन डिस्काउंट के साथ आप इस बैच में तीन सौ निन्यानवे रुपये में एडमिशन ले सकते हैं। और यहाँ पर भी अभी आपको और टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है, यानी कि इस बैच में आपको जब आप एनरोल करेंगे तो वहाँ पर एक डिस्काउंट कूपन कोड इस्तेमाल कर देना है देव टेन, और जैसे ही आप ये कूपन कोड अप्लाई कर देते हैं तो ये बैच फिर आप ओनली तीन सौ साठ रुपये में ले सकते हैं। तो ये लिमिटेड ऑफर है, जिन बच्चों को ट्रिपल सी अप्रैल बैच में ज्वाइन होना है, एडमिशन लेना है, तो आप इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो आपकी क्लास होती है वो पाँच बजकर तीस मिनट पर लाइव क्लास होते हैं। ये क्लास आपके मंडे टू फ्राइडे होते हैं, मंडे टू फ्राइडे क्लास आपको मिलेंगे फाइव थर्टी पी एम पर, ठीक है। इस बैच को लेने के बाद आपको कोई भी अलग से टेस्ट सीरीज, ई बुक वगैरह लेना नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस बैच के अंदर सारा कंटेंट आपको दिया जाएगा। और इसी बैच में लिब्रे ऑफिस की थ्योरी भी हमने आपको अलग से कराई है। बाकी जो इंपॉर्टेंट वीडियोज लेक्चर होते हैं वो भी आपको इसी बैच के अंदर मिलेंगे। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर, या फिर हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C by first at Gmail dot com पर। ईमेल आईडी और व्हाट्सअप नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और एप्लीकेशन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.